हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो के अंदर VEDANTA के स्टॉक के बारे में। तो दोस्तों आज VEDANTA की बोर्ड मीट थी और आज डिविडेंड पे कंपनी अनाउंसमेंट करने वाली थी, तो कंपनी ने अनाउंसमेंट कर दिया है। डिविडेंड का दोस्तों अनाउंसमेंट हो चुका है, कितने रुपए का है इसके बारे में हम बात करेंगे और आगे इसकी RECORD DATE क्या है, एक्स डेट क्या है, कब कौन सी तारीख से पहले अगर आप खरीद लेते तो आप एलिजिबल रहेंगे, वो सब दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे। तो डेफिनेटली एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो आप पूरा ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स पहली बार अगर आप चैनल से जुड़े हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स सबसे पहले तो अगर आप VEDANTA का शेयर देखेंगे तो आज डिविडेंड से पहले कुछ खास ऐसा मूव दिखाता हुआ नज़र नहीं आया। एक परसेंट के आसपास देखिए शेयर जो है वो आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला। 311.90 का आज का हाई था, 306.55 का लो, 309.45 पे ओपन। तो एक रेंज में ही देखिए स्टॉक कंसोलिडेट करता हुआ नजर आया। लास्ट एक महीने के अंदर ऑलमोस्ट 11% शेयर बढ़ चुका है और लास्ट पाँच दिनों के अंदर ज़रूर आपको करीबन टू एंड हाफ परसेंट की गिरावट नज़र आती हुई देखने को मिली है। तो स्टॉक कह सकते हैं नॉन और लेस थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है। ज़रूर लास्ट एक मंथ में अच्छा मूव आया है, बट अभी भी वो बड़ी तेज़ी की यहाँ पर अभी भी वेट है हम कह सकते हैं, बिकॉज 323, 325 के ऊपर निकलने में काफ़ी दिक्कत शेयर को हो रही है। तो यहाँ पे तो हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले तो जो आज मेजर अपडेट निकल के आया अबाउट द डिविडेंड वो हम जान लेते हैं। सो फ्रेंड्स VEDANTA 22 नवंबर 2022 आज देखिए कंपनी के द्वारा जो अनाउंसमेंट है वो कर दिया गया है। अब अनाउंसमेंट के हिसाब से क्या-क्या यहाँ पर चीज़ें हैं वो हम समझ लेते हैं। सो, सबसे पहली बात तो दोस्तों जो कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया है वो किया है 17.5 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर। 17 एंड हाफ रुपीज़ का दोस्तों यहाँ पे जो है कंपनी के द्वारा डिविडेंड घोषित कर दिया गया है पर शेयर। ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। तो आपको साढ़े सत्रह रुपये का डिविडेंड मिलता हुआ देखने को मिलेगा, यानी एक रुपये की जो फेस वैल्यू उसके मुताबिक साढ़े सत्रह सौ परसेंट का कंपनी के द्वारा दोस्तों डिविडेंड जो है वो बांट दिया गया है। ये याद रखिएगा कंपनी का थर्ड इंटरिम डिविडेंड है। थर्ड इंटरिम डिविडेंड आपको दोस्तों यहाँ पे कंपनी घोषित करती हुई देखने को मिली है। लगातार यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कंपनी के द्वारा जो है वो डिविडेंड्स बांटे गए हैं। और मुझे देखिए ऐसी कोई कंपनी याद नहीं आती जो इतना ज़्यादा डिविडेंड बांटती है। मतलब ऐसा नहीं कि देखिए बहुत सारी कंपनीज है वो जो चारों क्वार्टर के अंदर डिविडेंड देती है, बट बहुत कम कंपनीज होती है जो इतना हाई डिविडेंड बांटती है। तो यहाँ पर अनडाउटेडली VEDANTA उसमें से एक है और VEDANTA के द्वारा थर्ड इंटरिम डिविडेंड जो है वो पेश कर दिया गया है। अब आगे की चीज़ें हम समझते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कंपनी ने क्या कहा है कि जो RECORD DATE है for the purpose of payment of dividend is Wednesday November 30। दोस्तों 30 नवंबर 2022 यानी वेडनेसडे को कंपनी ने इसकी RECORD DATE रखी है। यानी आपको बाय कब करना है? आपको बाय करना है ट्यूसडे से पहले पहले, बिकॉज अगर 30 नवंबर दोस्तों यहाँ पे कंपनी ने रखी है RECORD DATE, तो याद रखिएगा ट्वेंटी नाइन्थ जो रहने वाली है वो रहेगी एक्स डेट।
और एक्स डेट को दोस्तों हो जाता है डिविडेंड का एडजस्टमेंट, यानी आपको ट्यूसडे से पहले पहले, ट्यूसडे के दिन नहीं, ट्यूसडे से पहले पहले, यानी आपको ट्वेंटी एट्थ को खरीदिए या तो उससे पहले खरीदिए अगर आपको डिविडेंड चाहिए, और कम से कम आपको थर्टी तक होल्ड करना पड़ेगा। तीस नवंबर तक दोस्तों आपको होल्ड करना पड़ेगा। अगर आप खरीद लेते हैं then you are eligible for the dividend. Again आपको बताता हूँ क्या है, ट्वेंटी एट्थ से पहले पहले आप ट्वेंटी एट्थ को, सॉरी ट्वेंटी एट्थ तक आप चाहे तो खरीद सकते हैं, ट्वेंटी एट को खरीदिए। ट्वेंटी नाइन्थ दोस्तों कौन सी डेट है, ट्वेंटी नाइन्थ है यहाँ पर कंपनी ने रखी है इसको एक्स डेट, ये बात ध्यान रखिएगा। और तीस तारीख दोस्तों है रिकॉर्ड डेट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जिसका आपको ध्यान रखना है। Thirtieth is the record date, twenty eighth is the date आपको जिसके अंदर कम से कम आपके पास शेयर होना चाहिए। ट्वेंटी नाइन्थ को एक्स डेट हो जाएगा, एक्स डेट को दोस्तों एडजस्टमेंट होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। एक्स डेट को होता है दोस्तों एडजस्टमेंट, और उस एडजस्टमेंट में जो होगा ट्वेंटी नाइन्थ को, वहाँ पर स्टॉक की प्राइस में भी एक आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। यानी हो सकता, हो सकता है कि नहीं, होगा ही होगा। जब ट्वेंटी नाइन्थ होगी तो जो स्टॉक जो है वो साढ़े सत्रह रुपये आपको नीचे ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। क्यों? Because adjustment है। जब भी दोस्तों company more than hundred percent या टू हंड्रेड परसेंट जो डिविडेंड कंपनी घोषित करती है तो उसके कारण एक एडजस्टमेंट जो है वो नज़र आता है स्टॉक की प्राइस पे, because आप उससे ज़्यादा जब डिविडेंड घोषित करते हैं तो वो अपने आप दोस्तों एक एडजस्टमेंट के लिए तैयार हो जाता है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। दोस्तों कंपनी ने ये भी बताया कि कंपनी जो डिविडेंड बांट रही है वो है करीबन 6,505 करोड़ का। अपने आप में बहुत बड़ा है कि देखिए यहाँ पे six thousand five hundred and five crore rupees तक का डिविडेंड जो है वो कंपनी बांटती हुई नज़र आ रही है और यहाँ पर कंपनी ने अनाउंसमेंट कर दिया है। तो अगर हम टोटल डिविडेंड देखें सिर्फ अभी तक फाइनेंशियल ईयर 2022 और 2023 के अंदर, तो दोस्तों अगर आप डिविडेंड गिनने जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको साफ साफ देखने को मिलेगा। फर्स्ट जो डिविडेंड इंटरिम डिविडेंड कंपनी ने घोषित किया था वो था 31.5 का। सेकंड दोस्तों इंटरिम डिविडेंड कंपनी ने घोषित किया था 19.5 का, और थर्ड जो इंटरिम डिविडेंड कंपनी ने घोषित किया है वो है 17.5 का। तो कुल मिला के दोस्तों कंपनी के द्वारा तीन डिविडेंड तो कंपनी ने घोषित कर दिए हैं। तो ये तो आप अपने आप में देखिए किस प्रकार की कंपनी है, इतने ज़्यादा डिविडेंड देती है। टोटल मिला के अगर आप इसके वैल्यू भी निकालने जाएंगे तो यहाँ पर ऑलमोस्ट कंपनी ने दे दिया है fifty eight, sorry, sixty eight point five rupees तक के dividend, thirty one point five plus nineteen point five and then seventeen point five, यानी कंपनी ने कितना सिक्सटी एट पॉइंट फाइव रुपीज़ तो आपको डिविडेंड डिविडेंड से कमा के दे दिए। तो ये अपने आप में दिखता है कि हाँ कंपनी किस प्रकार की थिंकिंग है, शेयर होल्डर्स के बारे में कितना सोचती है। ज़रूर ऐसा नहीं है कि देखिए एडजस्टमेंट नहीं होता है स्टॉक के प्राइस पे, एडजस्टमेंट तो होता है, वो एक लाजमी सी बात है कि एडजस्टमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा, because अगर डिविडेंड अगर कंपनी इतना बांट दे तो वो डायरेक्ट शेयर होल्डर्स के पास चल जाता है। तो इसका मतलब ये है कि आप स्टॉक के प्राइस के अंदर भी फ्लक्चुएशन ला रहे हैं, नहीं ऐसा नहीं होता है। जब भी कंपनी डिविडेंड ज़्यादा बड़ा घोषित करेगी तो उसका एक एडजस्टमेंट जो है वो स्टॉक की प्राइस पे दिखेगा और स्टॉक की प्राइस अपने आप नीचे आ जाएगी जितना भी कंपनी के द्वारा डिविडेंड बांटा गया है। तो वो एक इंपॉर्टेंट बात है। बट ये है कि हाँ लॉन्ग टर्म में स्टॉक की वैल्यू भी इंक्रीज होती है, प्लस डिविडेंड भी आपके साथ है, तो आपकी एक एक्स्ट्रा अर्निंग भी आप कह सकते हैं। तो इस प्रकार से होती हुई नजर आ रही है। तो इस वीडियो में तो दोस्तों इतना ही था। होप सो आपको वीडियो समझ में आया होगा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आप, जैसा मैंने आपको बताया कि जो डेट्स है उसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि 29 से पहले पहले, वापस आ जाता हूँ, 29 से पहले पहले अगर आप बाय कर लेते हैं स्टॉक को, then you are eligible for the dividend. यानी अगर आप 28 को बाय कर लेंगे तो फिर आप याद ध्यान रखिएगा एलिजिबल होंगे। उससे पहले भी अगर आपके पास स्टॉक है और आप कम से कम 30 तारीख तक उसको होल्ड करते हैं तो फिर आप उसके लिए जो डिविडेंड के लिए बेसिकली आपके पास आएगा। ऐसा नहीं कि आप 28 को बाय करें, 29 को बेच दे और फिर 30 को आप, आप सोचे कि मेरे को डिविडेंड मिल जाएगा। नहीं, 28 को बाय करिए और कम से कम 30 तक होल्ड करिए। कब तक? 30 तक होल्ड करेंगे, देन दोस्तों you are eligible for the dividend. ये बात आप सबको समझ के चलनी है कि एलिजिबल होने के लिए 28 से पहले पहले, 28 या फिर उससे पहले पहले खरीदिए, 29 को क्या है एक्स डेट है, और 30 तक होल्ड करिए, देन आपको यहाँ पे जो है डिविडेंड मिलता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये तीन इंपॉर्टेंट डेट्स है जो आप ज़रूर स्क्रीनशॉट चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको याद रहे तो याद रख लीजिएगा कि इन इन दिन का बहुत ज़्यादा अपना महत्व है। ट्वेंटी नाइन्थ को एक्स डेट है, तो ये बात भी ध्यान रखिएगा कि एडजस्टमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा स्टॉक की प्राइस पे। अगर आप स्टॉक की प्राइस को अचानक से देखते हैं कि बहुत नीचे आ गई तो उसके कारण क्या है, वो बिकॉज डिविडेंड कंपनी के द्वारा जो घोषित किया गया है उसका एक प्रॉपर एडजस्टमेंट स्टॉक पे आता हुआ नजर आया है। तो यही था दोस्तों इस वीडियो के अंदर। होपफुली आपको वीडियो समझ में आया होगा, बढ़िया लगा होगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you friends for watching this video.